नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें। सिनेमा जगत में फिर से शोक की लहर है। बॉलीवुड के जाने माने सिंगर बप्पी लहरी अब इस दुनिया में नहीं है। उन्होंने मुंबई के एक अस्पताल में आखिरी सांस ली। वह उनहत्तर वर्ष के थे। वहीं कोरोना संकट, रोजगार व महंगाई का सामना कर रहे मुंबईकरों को बीएमसी बड़ा झटका देने की तैयारी में है। बीएमसी की कई पॉलिसी में पार्किंग शुल्क महंगा हो सकता है। तो मुंबई पुलिस कमिश्नर हेमंत नगराले ने स्वीकार किया है कि साइबर अपराधियों पर शिकंजा कसने में काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। इसी बीच शिवसेना सांसद संजय राउत की ओर से लगाए गए आरोपों को लेकर पूर्व भाजपा सांसद सोमैया ने राज्य सरकार को जांच की चुनौती दी है। सोमैया ने कहा, मैं और मेरा परिवार किसी भ्रष्ट और गलत लेन देन में सहभागी नहीं हुआ है। उधर मेट्रो सेस की छूट की अवधि 31 मार्च को खत्म होने पर 1 अप्रैल से मुंबई में स्टैम्प ड्यूटी में एक फीसदी का इजाफा होने वाला है। प्रॉपर्टी खरीदारों को 1 अप्रैल से 5 प्रतिशत के बजाय 6 प्रतिशत स्टैम्प ड्यूटी भरनी होगी। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
बॉलीवुड के जाने माने सिंगर बप्पी लहरी अब इस दुनिया में नहीं है। उन्होंने मुंबई के एक अस्पताल में आखिरी सांस ली। वह उनहत्तर वर्ष के थे। बप्पीदा ने 80 और 90 के दशक में कई फिल्मों में ब्लॉकबस्टर गाने दिए और अपनी अलग पहचान बनाई। म्यूजिक इंडस्ट्री में बप्पी लहरी को डिस्को किंग कहा जाता है। वह गोल्ड यानी सोने के शौकीन थे और हर समय सोने की मोटी मोटी चेन पहने रहते थे। बप्पीदा ने एक इंटरव्यू में बताया था कि वह अमेरिकी पॉप स्टार एल्विस प्रेस्ली से काफी प्रभावित थे। प्रेस्ली अपने कॉन्सर्ट के दौरान सोने की चेन पहनते थे। बप्पीदा ने कहा था कि वह प्रेस्ली को देखकर सोचते थे कि जीवन में सफलता पाने के बाद वह भी अपनी अलग पहचान बनाएंगे। प्रेस्ली से प्रभावित होकर वह सोना पहनते थे और ये उनके लिए काफी लकी भी था। एक रिपोर्ट के मुताबिक बप्पीदा अपने पीछे 22 करोड़ रुपए की संपत्ति छोड़ गए हैं। वह हर फिल्म के लिए 8 से 10 लाख रुपए चार्ज करते थे। वह एक घंटे के लाइव परफॉर्मेंस के 20 से 25 लाख रुपए लेते थे। बप्पीदा देश में सबसे ज्यादा टैक्स चुकाने वाले लोगों में भी शामिल थे। रिपोर्ट के मुताबिक उनकी सालाना कमाई 2.2 करोड़ रुपए थी। उनका पर्सनल इन्वेस्टमेंट 11.3 करोड़ रुपए का था। बप्पीदा मुंबई में एक आलीशान घर में रहते थे जो उन्होंने 2001 में खरीदा था। अभी इसकी अनुमानित कीमत 3 करोड़ 5 लाख रुपए है। साथ ही उनके पास कारों का भी अच्छा खासा कलेक्शन था। उनके बेड़े में बीएमडब्ल्यू और ऑडी सहित 5 कारें थीं। उनके पास एक टेस्ला एक्स कार भी थी जिसकी कीमत 55 लाख है।
कोरोना संकट, रोजगार व महंगाई का सामना कर रहे मुंबईकरों को बीएमसी बड़ा झटका देने की तैयारी में है। बीएमसी की नई पॉलिसी में पार्किंग शुल्क महंगा हो सकता है। पार्किंग पॉलिसी की अवधि मार्च 2022 में समाप्त हो रही है, इसलिए बीएमसी नई पॉलिसी बना रही है। माना जा रहा है कि नई पॉलिसी में पार्किंग शुल्क रेडी रेकनर दर से वसूलने की तैयारी है। इससे पौश इलाकों में पार्किंग शुल्क महंगा होने का अनुमान है। बीएमसी के एक अधिकारी ने बताया कि कई पार्किंग पॉलिसी आधुनिक और हाईटेक होगी। लोगों को ज्यादातर सुविधाओं की जानकारी और शुल्क भरने की ऑनलाइन सुविधा होगी। इसके अलावा मुंबई में पार्किंग की समस्या खत्म हो, इसके लिए कई कदम उठाए जाने की योजना है। इससे लोगों को थोड़ा ज्यादा शुल्क भरना पड़ सकता है, लेकिन पार्किंग व्यवस्था सुधर जाएगी। अधिकारी के अनुसार नई पॉलिसी में विभाग के स्तर पर पार्किंग की व्यवस्था की जाएगी। इससे आवश्यकता के अनुसार पार्किंग की क्षमता विकसित की जा सके। बीएमसी ने 2015 में पार्किंग पॉलिसी बनाई थी, जो मार्च 2022 में समाप्त हो रही है। बीएमसी अब तक चार वर्गों में बांटकर पार्किंग शुल्क वसूलती है। बीएमसी मुंबई में पार्किंग व्यवस्था सुधारने के लिए दिल्ली, चंडीगढ़ सहित अन्य शहरों की पॉलिसी का अध्ययन कर रही है। साथ ही दूसरे देशों के शहरों की पॉलिसी को भी नई पॉलिसी में शामिल किया जा सकता है। इसके लिए सर्वे भी जारी है। मुंबई पुलिस कमिश्नर हेमंत नगराले ने स्वीकार किया है कि फिलहाल मुंबई में पांच साइबर पुलिस स्टेशन है और पिछले साल साइबर पुलिस स्टेशन में दर्ज होने वाले एक सौ उनसठ मामलों में से उनसठ फीसदी मामलों की गुत्थी सुलझा ली गई, जबकि सामान्य पुलिस स्टेशनों में दर्ज साइबर अपराध के 2724 मामलों में से तेरह फीसदी ही सुलझाए जा सके हैं। इसलिए सामान्य पुलिस स्टेशनों में भी साइबर अपराध की जांच के लिए अलग विभाग बनाकर पुलिस वालों को ट्रेनिंग देने की तैयारी की जा रही है। साथ ही उन्होंने लोगों से भी कहा है कि वे साइबर अपराध का शिकार होने पर तुरंत नजदीकी पुलिस स्टेशन या कंट्रोल रूम को जानकारी दें, क्योंकि एक घंटे के भीतर जानकारी मिलने पर पैसे ट्रांसफर करने के लिए इस्तेमाल हुए खाते में रकम रोकी जा सकेगी। उन्होंने ये भी स्वीकार किया है कि साइबर अपराधियों को पकड़ने में कड़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल और राजस्थान में ऐसे कुछ इलाके हैं जो साइबर अपराधियों का गढ़ बन गए हैं। भीड़ भरे इन ठिकानों पर पहुंचकर अपराधियों पर शिकंजा कसना पुलिस के लिए टेढ़ी खीर साबित हो रहा है। कई बार लोकेशन के आधार पर पुलिस उस जगह तक पहुंच भी जाए तो ये पता कर पाना बेहद मुश्किल होता है कि आखिर वारदात को किसने अंजाम दिया। सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर कई अपराधों को अंजाम दिए जाते हैं, लेकिन संबंधित कंपनियों से जानकारी हासिल करने में काफी समय नष्ट हो जाता है। शिवसेना सांसद संजय राउत की ओर से लगाए गए आरोपों को लेकर पूर्व भाजपा सांसद सोमैया ने राज्य सरकार को जांच की चुनौती दी है। सोमैया ने कहा कि मैं और मेरा परिवार किसी भी भ्रष्ट और गलत लेन देन में सहभागी नहीं हुआ है। साल 2017 में शिवसेना के मुखपत्र सामना के जरिए मेरी पत्नी के खिलाफ इसी तरह के आरोप लगाए गए थे।
अब उसी भवन निर्माता का नाम लेकर मेरे बेटे के खिलाफ आरोप लगाए जा रहे हैं। सरकार मेरे खिलाफ लगे आरोपों की जांच कराए। सोमैया ने कहा कि ठाकरे सरकार ने मेरे खिलाफ अभी तक 10 मामले दर्ज किए हैं और 3 मामले दर्ज होने वाले हैं। इसके बाद मैं अब नई जांच के लिए भी तैयार हूँ। चंद्रकांत पाटिल ने भी राउत पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि यदि राउत के पास भाजपा के नेताओं से जुड़ा हुआ कोई सबूत है तो वह जांच एजेंसियों को सौंप दे। यदि जांच एजेंसियां कोई कार्रवाई नहीं करती है तो वह अदालत में जाए। भाजपा राउत की खोखली धमकी से डरने वाली नहीं है। विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि राउत के आरोपों का जवाब उचित समय पर दिया जाएगा। दूसरी तरफ राकांपा के प्रवक्ता तथा प्रदेश के अल्पसंख्यक विकास मंत्री नवाब मलिक ने कहा कि राउत ने पूर्व की फडणवीस सरकार का हरियाणा कनेक्शन उजागर किया है। फडणवीस सरकार में सबसे अधिक घोटाला IT विभाग में हुआ था। राउत ने कुछ तथ्य सामने लाए हैं, वह धीरे-धीरे आगे दस्तावेज प्रस्तुत करेंगे। मलिक ने कहा कि सोमैया के भ्रष्टाचार की जांच यदि ईडी नहीं करेगी तो राज्य सरकार की ईओडब्ल्यू करेगी। मेट्रो सेस की छूट की अवधि 31 मार्च को खत्म होने पर 1 अप्रैल से मुंबई में स्टैम्प ड्यूटी में एक फीसदी का इजाफा होने वाला है। प्रॉपर्टी खरीदारों को 1 अप्रैल से 5% के बजाय 6% स्टैम्प ड्यूटी भरनी होगी। राज्य सरकार ने रियल एस्टेट को रफ्तार देने के लिए 2 साल पहले छूट देने का फैसला किया था। बता दें कि मुंबई, nagpur और पुणे में मेट्रो कॉरिडोर का काम चल रहा है। मेट्रो समेत ट्रांसपोर्ट व्यवस्था के काम में तेजी लाने के लिए सरकार ने मेट्रो सेस के नाम पर स्टैम्प ड्यूटी में एक फीसदी का इजाफा करने का निर्णय लिया है। Inspector general of registration and controller of stamp Shravan Hardikar के मुताबिक सरकार का नया आदेश जारी नहीं हुआ तो अप्रैल से स्टैम्प ड्यूटी की रकम में एक फीसदी का इजाफा हो जाएगा। Housing and RERA committee of builder association of India के चेयरपर्सन आनंद गुप्ता के मुताबिक अप्रैल से स्टैम्प ड्यूटी बढ़ने के साथ ही परिवार के सदस्यों को प्रॉपर्टी गिफ्ट करने के लिए भी ज्यादा खर्च करना होगा। फिलहाल प्रॉपर्टी गिफ्ट करने के लिए दो सौ रुपए से पाँच सौ रुपए देने होते हैं। एक अप्रैल से इसके लिए एक फीसदी स्टैम्प ड्यूटी भरनी होगी। इस फैसले का असर देखा जाने लगा है। साफ है कि प्रॉपर्टी खरीदारों का खर्च और बढ़ेगा, इसलिए आम लोगों को मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। जैसे तैसे पैसे जुगाड़ कर अपने आशियाना का सपना देखने वालों पर एक तरह से गाज ही गिरने वाली है।
पहली बार बिना जन अदालत लगाए और बिना किसी डिमांड के छत्तीसगढ़ के बीजापुर से बंधक बनाए गए इंजीनियर अशोक पवार और मजदूर आनंद यादव को नक्सलियों ने रिहा कर दिया है। तो पंजाब चुनाव की घोषणा के बाद से संत रविदास की जयंती सुर्खियों में है। पहले उनकी जयंती को देखते हुए पंजाब में विधानसभा चुनाव की तारीख को आगे बढ़ाया गया। वहीं अब जयंती में भाग लेकर राजनीतिक दल अपनी नैया पार लगाने की कोशिश में जुटे हुए हैं। वहीं पंजाब के मशहूर एक्टर दीप सिद्धू की मौत के पीछे ट्राला चालक की भूमिका संदिग्ध नजर आ रही है। उनकी महिला मित्र ने बताया कि ट्राला चालक ने अचानक ब्रेक लगा दिया था, जिससे दीप सिद्धू की गाड़ी ट्राले से टकरा गई थी।
इसी बीच राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल के घर में एक संदिग्ध घुसने की कोशिश कर रहा था, उसे पकड़ लिया गया है। दिल्ली पुलिस की टीम पूछताछ कर रही है। उधर कर्नाटक में हिजाब पर हाई कोर्ट में सुनवाई के बीच बवाल जारी है। कर्नाटक के करीब 50 सरकारी स्कूलों में मुस्लिम छात्राएं और उनके पेरेंट्स लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। देश भर में घटित हो रही तमाम घटनाओं के बीच इन पांच अहम खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
छत्तीसगढ़ के बीजापुर से बंधक बनाए गए इंजीनियर अशोक पवार और मजदूर आनंद यादव को पांचवें दिन मंगलवार देर रात नक्सलियों ने रिहा कर दिया है। इसके बाद जवान दोनों को लेकर बेदरे कैंप पहुंच गए हैं। वहां पर दोनों का मेडिकल कराने के साथ ही पूछताछ की गई। बताया जा रहा है कि ऐसा पहली बार हुआ है जब नक्सलियों ने बिना जन अदालत लगाए और बिना किसी डिमांड के जहां से अगवा किया था वहीं पर छोड़कर गए हैं। इंजीनियर अशोक पवार और मजदूर आनंद यादव को नक्सली मंगलवार रात सवा नौ बजे से साढ़े नौ बजे के बीच बेंद्रे में इंद्रावती नदी पर पुल निर्माण स्थल पर छोड़कर चले गए। इसकी सूचना मिलने पर जवान मौके पर पहुंचे और दोनों को बेदरे कैंप ले गए। वहां पर उनसे पूछताछ की गई है। बताया जा रहा है कि इंजीनियर अशोक पवार की पत्नी सोनाली अभी भी जंगलों में पति को तलाश कर रही है। आशंका है कि वह नारायणपुर के जंगलों में चली गई है। सोनाली मध्य प्रदेश के होशंगाबाद की रहने वाली है। इससे पहले मंगलवार सुबह ही इंजीनियर की बेटी और पत्नी ने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मदद की अपील की थी। इसका वीडियो भी सामने आया है। इसमें इंजीनियर की बेटी निकिता मार्मिक अपील करते हुए कह रही है कि प्रधानमंत्री जी हमारे पापा को छुड़वा दीजिए। इसके बाद वह कहती है कि मेरी माँ भी मुझे छोड़कर जंगल में पापा को ढूंढने चली गई है। पंजाब चुनाव की घोषणा के बाद से ही संत रविदास की जयंती सुर्खियों में है। पहले उनकी जयंती को देखते हुए पंजाब में विधानसभा चुनाव की तारीख को आगे बढ़ाया गया। वहीं अब जयंती में भी भाग लेकर राजनीतिक दल अपनी नैया पार लगाने की कोशिश में जुटे हुए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को संत रविदास जयंती के अवसर पर दिल्ली के करोलबाग स्थित संत रविदास विश्राम धाम में पूजा की। पीएम मोदी ने इस दौरान मंदिर में चल रहे कीर्तन में महिलाओं के साथ कीर्तन भी किया और मंजीरा बजाया। वहीं कांग्रेस नेता राहुल गांधी, प्रियंका गांधी और पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी वाराणसी में रविदास मंदिर में होने वाले समारोह में भाग लेंगे। वाराणसी संत रविदास की जन्मस्थली है। इधर दिल्ली की अरविंद केजरीवाल सरकार ने जयंती के दिन सार्वजनिक अवकाश देने की घोषणा की है। पंजाब में संत रविदास को मानने वालों की संख्या लाखों में है। मालवा और दोआब मांझा क्षेत्र में भी दलित वोटर्स चुनाव को काफी प्रभावित करते हैं। ऐसे में सरकार बनाने के लिए इन सीटों का महत्व काफी बढ़ जाता है, जिस वजह से चुनाव से पहले सभी दल रविदास जयंती के सहारे दलित वोटरों को रिझाने में जुट गए हैं। पंजाब में 20 फरवरी को एक साथ सभी 117 सीटों पर विधानसभा चुनाव के लिए मतदान होना है।
पंजाब के मशहूर एक्टर दीप सिद्धू की मौत के पीछे ट्राला चालक की भूमिका संदिग्ध नजर आ रही है। उनकी महिला मित्र ने बताया है कि ट्राला चालक ने अचानक ब्रेक लगा दिया था, जिससे दीप सिद्धू की गाड़ी ट्राले से टकरा गई थी। फरार ट्राला चालक का पता लगाया जा रहा है, उसे जल्द गिरफ्तार किया जाएगा। बता दें कि हरियाणा में कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेस वे पर पिपली टोल नाके के पास सड़क हादसे में दीप सिद्धू की मौत हो गई। बुधवार सुबह उसके शव का पोस्टमार्टम किया गया। इस दौरान सैकड़ों की संख्या में पंजाब से लोग आए हुए थे। इस दौरान काफी संख्या में निहंग और सिद्धू के रिश्तेदार भी पहुंचे हुए थे। डॉक्टरों के पैनल ने सिद्धू के शव का पोस्टमार्टम किया और इस दौरान वीडियोग्राफी भी की गई। पुलिस ने बताया कि हादसा रात आठ से साढ़े आठ के बीच हुआ। हादसे के वक्त दीप सिद्धू खुद स्कॉर्पियो को ड्राइव कर रहे थे और उनके साथ उनकी एनआरआई मित्र थी। हादसे के दौरान ट्रक और कार की टक्कर इतनी जोरदार थी कि कार के परखच्चे उड़ गए और दीप सिद्धू की मौके पर ही मौत हो गई। शुरुआती जांच में पता चला है कि स्कॉर्पियो चलाते समय अचानक दीप सिद्धू को वहां खड़ा ट्राला दिखा। उन्होंने गाड़ी घुमाने की कोशिश की ताकि ट्राले से टक्कर न हो, लेकिन उनकी गाड़ी ड्राइवर साइड से ट्राले के पीछे जा घुसी। दीप सिद्धू खुद गाड़ी चला रहे थे, इसलिए उनकी हादसे के वक्त ही मौत हो गई। दीप सिद्धू की दोस्त रीना रॉय की हालत में सुधार है।
राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल के घर में एक संदिग्ध घुसने की कोशिश कर रहा था। सिक्योरिटी ने संदिग्ध व्यक्ति को पकड़ लिया। दिल्ली पुलिस की टीम संदिग्ध से पूछताछ कर रही है। प्रारंभिक जांच में संदिग्ध शख्स मानसिक रूप से बीमार लग रहा है, लेकिन पुलिस की ओर से घटना की जांच की जा रही है। जानकारी के मुताबिक संदिग्ध शख्स एनएसए आवास में घुसने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वक्त रहते जवानों की नजर उस पर पड़ गई। इसके बाद तुरंत उसको हिरासत में लिया गया। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक शख्स अपने आप में कुछ बड़बड़ा रहा था। उसने बताया कि उसके शरीर में चिप लगा दी गई है और कोई दूर से उसको ऑपरेट कर रहा है। ये सुनकर जवानों के होश उड़ गए। आनन फानन में उन्होंने उसकी जांच की, लेकिन कोई चिप नहीं मिली। पूछताछ में पता चला कि वो शख्स कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु का रहने वाला है। मामला एनएसए की सुरक्षा से जुड़ा था, जिस वजह से तुरंत उसे लोधी कॉलोनी स्थित स्पेशल सेल के ऑफिस ले जाया गया। वहां पर एंटी टेरर यूनिट और स्पेशल सेल के अधिकारी उससे पूछताछ कर रहे हैं। साथ ही उसका बैकग्राउंड का भी पता किया जा रहा है। अजित डोभाल 1972 में भारत की खुफिया एजेंसी आईबी से जुड़े थे। उनके बारे में मशहूर है कि वे सात साल तक पाकिस्तान में रहकर जासूसी कर चुके हैं। चाहे उड़ी हमला हो या पुलवामा अटैक, पाकिस्तान समर्थित आतंकी संगठनों ने जब भी भारतीय जवानों पर हमला किया तो अजित डोभाल की रणनीति काम आई। इसी वजह से वो आतंकी संगठनों के टारगेट पर रहते हैं।
कर्नाटक में हिजाब पर हाईकोर्ट में सुनवाई के बीच बवाल जारी है। कर्नाटक के करीब 50 सरकारी स्कूलों में मुस्लिम छात्राएं और उनके पेरेंट्स लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। बुधवार को भी मुस्लिम छात्राएं हिजाब के साथ स्कूल पहुंची तो उन्हें रोक लिया गया। गौरतलब है कि कर्नाटक में आज से ग्यारहवीं और बारहवीं के स्कूल खुल गए हैं। हाईकोर्ट के अंतरिम आदेश के मुताबिक स्टूडेंट्स फिलहाल धार्मिक कपड़े पहनकर संस्थानों में नहीं आ सकेंगे। कर्नाटक के विजयपुरा में मुस्लिम छात्राओं की काफी नोकझोंक हुई। ये छात्राएं हिजाब पहनकर कॉलेज के अंदर जाना चाहती थी, लेकिन उन्हें रोक लिया गया। छात्राओं का कहना था कि उन्हें व्हाट्सएप पर बिना हिजाब के स्कूल न आने का कोई मैसेज नहीं मिला है। स्कूल के प्रिंसिपल ने छात्राओं को समझाते हुए कहा कि वह हाईकोर्ट के आदेश का पालन कर रहे हैं। ऐसी ही एक घटना में हिजाब पहनकर कक्षा में प्रवेश नहीं दिए जाने पर एक लड़की ने परीक्षा छोड़ दी। छात्राओं के आक्रोशित अभिभावकों को स्कूल प्रशासन और पुलिस से तीखी बहस करते देखा गया। एक जगह पर एक छात्र के भगवा स्कार्फ लहराने की घटना भी सामने आई। पिछले हफ्ते कर्नाटक हाईकोर्ट ने अपने अंतरिम आदेश में सभी छात्रों को भगवा शॉल, स्कार्फ, हिजाब या कोई भी अन्य धार्मिक निशान पहनकर कक्षा में आने पर रोक लगा दी थी। स्कूलों में अधिकारियों ने हिजाब और बुर्का पहनकर आने वाली छात्राओं को अदालत के आदेश का हवाला देकर कक्षा में प्रवेश से मना किया या उन्हें हिजाब उतारने को कहा गया।
यूक्रेन तनाव के बीच उत्तर कोरिया की परमाणु परीक्षण साइट के निकट कई भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। संदेह गहरा रहे हैं कि दक्षिण कोरिया के तानाशाह किम जोंग द्वारा परमाणु हथियारों के परीक्षण का यह असर हो सकता है। इसी बीच यूक्रेन ने कहा कि देश के रक्षा मंत्रालय, सैन्य बल और दो सरकारी बैंकों की वेबसाइट एक साइबर हमले का शिकार हुई है, जिसकी जड़ें संभवतः रूस से जुड़ी हो सकती है। तो यूक्रेन को लेकर रूस और अमेरिका के बीच चल रही तनातनी का असर भारत चीन सीमा पर भी दिख सकता है। जानकार मानते हैं कि अमेरिका का ध्यान बांटने चीन एलएसी पर कुछ हरकत कर सकता है। उधर इस्लामिक देशों के संगठन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन अर्थात ओईसी ने फिर भारत में मुसलमानों के खिलाफ हिंसा पर गंभीर चिंता जताई है, जबकि भारत ने इसे अंदरूनी मामलों में दखल बताया है। तो कनाडा के प्रधानमंत्री ने ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल के बाद आपातकाल लगा दिया है, लेकिन कोई हल निकलता नहीं दिखाई दे रहा है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
उत्तर कोरिया की परमाणु परीक्षण साइट के निकट कई भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। ये खबरें ऐसे समय पर सामने आई है कि जब किम जोंग उन कई साल बाद परमाणु हथियारों का परीक्षण दोबारा शुरू करने के संकेत दे चुके हैं। वैज्ञानिकों ने पिछले हफ्ते के आखिर से उत्तर कोरिया और उसके आसपास के क्षेत्रों में कई भूकंपीय गतिविधियों और भूवैज्ञानिक अस्थिरता को उजागर किया है और देश की परमाणु परीक्षण साइट के निकट कई कम तीव्रता वाले भूकंप दर्ज है। उत्तर कोरिया के उत्तर पूर्व में स्थित यह परमाणु परीक्षण स्थल देश का इकलौता ज्ञात परीक्षण स्थल है। इस स्थल पर आखिरी बार सितंबर 2017 में परमाणु हथियारों की टेस्टिंग की गई थी। इस दौरान उत्तर कोरिया ने अपने छठे परमाणु बम का परीक्षण किया था।
अधिकारियों का दावा है कि उत्तर कोरिया ने अब तक सबसे खतरनाक बम के रूप में थर्मोन्यूक्लियर हथियार का परीक्षण किया था। इस परीक्षण के बाद कई हफ्तों तक विशेषज्ञों ने परीक्षण स्थल के आसपास भूस्खलन और भूकंप के झटके दर्ज किए थे। ये झटके इस बात का सबूत थे कि परमाणु परीक्षण आसपास के क्षेत्र को अस्थिर बना रहे हैं, क्योंकि यहाँ पहले कभी प्राकृतिक भूकंप के झटके महसूस नहीं किए गए। साउथ कोरिया के विशेषज्ञों ने 2020 में चेतावनी दी थी कि संभावना है कि परमाणु परीक्षण ने साइट के आसपास के क्षेत्र के भूविज्ञान को पूरी तरह से बदल दिया है। रूस के कुछ टैंक और सैन्य वाहनों के यूक्रेन सीमा से लौटने के बाद भी दोनों देशों के बीच तनाव बरकरार है। यूक्रेन ने कहा कि देश के रक्षा मंत्रालय, सैन्य बल और दो सरकारी बैंकों की वेबसाइट एक साइबर हमले का शिकार हुई, जिसकी जड़ें संभवतः रूस से जुड़ी हो सकती है। साइबर हमले की ये खबरें ऐसे समय पर आ रही है जब यूक्रेन की सीमाओं पर भारी रूसी सैन्य बल लगातार अभ्यास कर रहा है और यूक्रेन पर हमले के बादल मंडरा रहे हैं। साइबर हमले में देश की दो सबसे बड़ी बैंकों को निशाना बनाया गया, जो देश के दो सबसे बड़े वित्तीय संस्थान है। हालांकि बाद में दोनों वेबसाइटों की सेवाएं बहाल हो गई, लेकिन सैन्य वेबसाइटें कई घंटों तक ठप रही। इससे पहले जनवरी में भी हैकरों ने यूक्रेन की दर्जनों वेबसाइटों को निशाना बनाया था। बड़े पैमाने पर हुए साइबर हमलों के बाद यूक्रेन की कई सरकारी वेबसाइट अस्थायी रूप से बंद हो गई थी। यूक्रेन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ओलेग निकोलेको ने कहा था कि अब यह कहना जल्दबाजी होगी कि इस हमले के पीछे कौन है। इस बीच अमेरिका ने यूक्रेन पर रूसी हमले की आशंका को लेकर अपनी चेतावनियों को बढ़ा दिया है। अमेरिकी विदेश मंत्री ने आशंका जताई है कि रूस जल्द ही यूक्रेन पर हमला कर सकता है। फ्रांस, ब्रिटेन जैसे कई देश रूस के साथ बातचीत के माध्यम से तनाव खत्म करने की कोशिश में जुटे हैं। चौतरफा प्रयास है कि किसी तरह इस तनाव को कम किया जा सके। यूक्रेन को लेकर रूस और अमेरिका के बीच चल रही तनातनी का असर भारत चीन सीमा पर भी दिख सकता है। जानकार मानते हैं कि अमेरिका का ध्यान बांटने चीन एलएसी पर कुछ हरकत कर सकता है। ओलंपिक्स के बाद चीन की खुराफत सामने आ सकती है। इस बीच यूक्रेन को लेकर भारत की दुविधा बढ़ी है। दुविधा इसलिए है क्योंकि फ्रांस से भारत ने बहुत रणनीतिक संबंध बना लिए हैं और रूस हमारा डिफेंस पार्टनर है। चीन को चेकमेट करने के लिए भी भारत को रूस का साथ चाहिए। अब भारत यूरोप के साथ जाए या रूस के साथ जाए, यह दुविधा है। दिक्कत इतनी लंबी चल रही है कि भारत पर दबाव बनने लगा है, क्योंकि भारत यूनाइटेड नेशंस में भी भूमिका निभाना चाहता है। यूक्रेन रूस की टेंशन की वजह से ग्लोबल इकोनॉमी पर भी फर्क पड़ रहा है। नेचुरल गैस की कीमतें बढ़ गई है, इसकी वजह से सोने चांदी का दाम बढ़ रहा है। अमेरिकी डॉलर बॉन्ड बढ़ रहा है, हालांकि रूस के बॉन्ड का दाम कम हो रहा है। जैसे ही बयान आते हैं कि रूस हमला कर सकता है तो भारत में शेयर सूचकांक गिरने लगता है। यूक्रेन क्राइसिस का यह परोक्ष असर भारत पर दिख रहा है, क्योंकि यूक्रेन की दिक्कत नवंबर से शुरू हुई और यह इतनी जल्द खत्म होने वाली नहीं दिखती, इसलिए परिस्थितियां अंधे मोड़ पर है। भारत फूंक फूंक कर अपना कदम रख रहा है, क्योंकि पड़ोसी देशों चीन और पाकिस्तान की चाल से वह वाकिफ है।
इस्लामिक देशों के संगठन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन अर्थात ओईसी ने भारत में मुसलमानों के खिलाफ हिंसा पर गंभीर चिंता जताई है। भारत ने इसे अंदरूनी मामलों में दखल बताया है। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन ने संयुक्त राष्ट्र और पूरे अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से आग्रह किया है कि भारत में अल्पसंख्यकों के खिलाफ बढ़ती हिंसा को रोकने के लिए कदम उठाए जाए। भारत में मुसलमानों के खिलाफ हिंसा पर चिंता जताते हुए ओआईसी ने हाल ही में हरिद्वार में हुई धर्म संसद का जिक्र किया, जहां कथित तौर पर हिंदू नेताओं द्वारा मुसलमानों के नरसंहार का आह्वान किया गया था। साथ ही कर्नाटक में मुस्लिम छात्रों को हिजाब पहनने से रोकने और सोशल मीडिया पर मुस्लिम महिलाओं के खिलाफ अभद्रता पर भी चिंता जताई गई। ओआईसी की ओर से जारी एक बयान में कहा गया है कि मुसलमानों और उनके धर्मस्थलों पर लगातार होते हमले, विभिन्न राज्यों में लाए जा रहे मुस्लिम विरोधी कानून और संरक्षण प्राप्त हिंदू संगठनों द्वारा निराधार आरोप लगाकर मुसलमानों पर हमले इस बात का संकेत है कि इस्लामोफोबिया बढ़ रहा है। ओआईसी ने संयुक्त राष्ट्र और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों, खासकर मानवाधिकार काउंसिल से इस बारे में जरूरी कदम उठाने का आग्रह किया है। संगठन ने भारत से अपील की है कि मुस्लिम आबादी की सुरक्षा सुनिश्चित की जाए। कनाडा के प्रधानमंत्री ने ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल के बाद आपातकाल लगा दिया है, लेकिन कोई हल निकलता नहीं दिखाई दे रहा है। ट्रक ड्राइवरों ने फैसला किया है कि वे किसी भी हालत में अपने स्टैंड पर रहेंगे। कनाडाई संसद के बाहर ट्रक के पहिए पर बैठे एक ड्राइवर ने कहा कि हम ट्रक वाले हड़ताल नहीं बंद करने वाले हैं। बता दें कि कनाडा के इतिहास में दूसरी बार आपातकाल लगाया गया है। ट्रक ड्राइवर कोविड 19 प्रतिबंधों के विरोध में हड़ताल कर रहे हैं और सरकार से फैसले वापस लेने की मांग कर रहे हैं। इसके बाद सीमा पर यातायात बाधित करने वाले ट्रक ड्राइवरों से निपटने के लिए ट्रूडो सरकार ने आपातकाल की शक्ति का इस्तेमाल किया। ट्रूडो ने ट्रक ड्राइवरों से निपटने के लिए सेना बुलाने की बात से इनकार किया है। उन्होंने कहा कि समस्या से निपटने के लिए अन्य विकल्पों का इस्तेमाल किया जाएगा। ट्रक ड्राइवरों ने अमेरिका को कनाडा से जोड़ने वाले एम्बेसडर ब्रिज को अवरुद्ध कर दिया है, जिससे आयात और निर्यात भी रुक गया है। इससे कनाडा को बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। आपातकाल लगाए जाने के बाद दुनिया भर में ट्रूडो की आलोचना भी की जा रही है। वहीं ओटावा के पुलिस चीफ ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। पुलिस चीफ ने कहा कि प्रदर्शनकारियों को हटाने के लिए उनके पास पर्याप्त संसाधन नहीं है। बता दें कि फ्रीडम कन्वॉय ने ट्रक ड्राइवरों के साथ मिलकर कोविड नियमों के विरोध में प्रदर्शन शुरू किया था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।